हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपके और हमारे यूट्यूब चैनल Ssd motors पर। और आज आपके सामने आ गई है nissan magnite का गीज़ा वेरिएंट। भाई बहुत वेट कराया है इस गाड़ी ने, बहुत दिनों बाद मुझे ये गाड़ी मिली है। इस वेरिएंट का काफ़ी दिनों से मैंने इंतजार किया है और आपने भी किया होगा, तो आ, फाइनली आपके सामने आ गया है गीज़ा वेरिएंट। भाई कंपनी ने इस वेरिएंट में कुछ चेंजेस किए हैं, कुछ अपडेट दिए हैं, तो वही चीज़ें मैं एक एक करके आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसी ही नई नई वीडियो को देखने के लिए। सबसे पहले अगर बात करूँ मैं इसमें चेंजेस की, तो मोटे मोटे मैं बताऊँ तो इसमें म्यूजिक सिस्टम को लेकर और एक कैमरे को लेकर और थोड़ा सा लाइटिंग को लेकर ये कुछ चेंजेस हुए हैं। फ्रंट प्रोफाइल की बात करते हैं तो पहले की ही तरह आपको देखने को मिल जाती है फ्रंट प्रोफाइल, बहुत चौड़ी सी ग्रिल, जो कि साइड में आपको क्रोम के एसेट्स देखने को मिलते हैं, जो कि ओवर नहीं लगते हैं, है तो काफ़ी चौड़े चौड़े लेकिन ओवर नहीं लगते हैं। बात करते हैं इसके हेडलैम्प यूनिट की, तो हेडलैम्प आपको देखने को मिल जाती है। सबसे पहले देखो हेलोजन रिफ्लेक्टेड बेस यूनिट आपको देखने को मिल जाएगी। हाई बीम और लो बीम के लिए यही काम करेगा। यहाँ पे आपको इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा, क्रोम का अच्छा खासा काम आपको देखने को मिल जाता है हेडलैम्प यूनिट में। नीचे की अगर बात करते हैं तो क्रोम की एक स्ट्रिप देखने को मिल जाती है उल्टे एल शेप में, जो कि होने वाली है दोनों ही साइड। वहीं अगर बात करते हैं नीचे की, तो नीचे आपको देखने को मिल जाता है फॉग लैम्प के लिए हाउसिंग, जो कि इस वेरिएंट में आपको नहीं मिलते हैं। इसके ऊपर के जो वेरिएंट है वहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। उसके साथ साथ ग्रिल की मैंने बात बताई आपको, कुछ इस तरीके से डार्क ग्रे कलर की आपको ग्रिल देखने को मिल जाएगी, कुछ इस तरीके पैटर्न के साथ, बीच में निशान का लोगो देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर बात करते हैं ऊपर बोनेट पे डिजाइनिंग की, तो क्रिचेस आपको अच्छी खासी देखने को मिलने वाली हैं, जो कि लुक को और ज़्यादा इन्हेंस कर देती हैं। वहीं अगर बात करते हैं इसके विड्थ की, तो विड्थ आपको देखने को मिल जाती है लगभग लगभग सत्रह सौ अट्ठावन एम एम। क्या बात है भाई, मतलब 1.7 मीटर के लगभग आपको देखने को मिल जाती है इसकी विड्थ। वहीं अगर ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात करते हैं तो 205 एम एम का आपको इसमें ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। nissan magnite में कभी भी ग्राउंड क्लियरेंस को लेकर कोई इशू नहीं हुआ है, अच्छा खासा आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है 205 एम एम का ओवरऑल। ये तो होगी इसकी फ्रंट प्रोफाइल। चलते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। साइड प्रोफाइल से पहले अगर मैं आपको इसकी कीमत बताना चाहूँ तो कीमत आपको देखने को मिल जाती है देहरादून में। सबसे पहले एक्स शोरूम की बात करते हैं तो आपको मिल जाती है सात लाख उनतालीस हज़ार रुपये एक्स शोरूम। और वहीं ऑन रोड की बात करते हैं तो आठ लाख बासठ हज़ार रुपये देहरादून उत्तराखंड में आपको मिल जाएगी ये गाड़ी गीज़ा वेरिएंट। फीचर की कोई कमी नहीं है, सारे ही फीचर आपको मिल जाएंगे। अब बता रहा हूँ एक एक करके सारे ही। चलते हैं साइड प्रोफाइल की तरफ, तो साइड में आपको कैसा लुक देखने को मिलने वाला है, तो सबसे पहले देखो मैं पीछे आ जाता हूँ, पूरी फ्रेम में आ गई है गाड़ी, कुछ इस तरीके से मिलने वाला है साइड प्रोफाइल ओवरऑल। सबसे पहले अगर लेंथ की बात करते हैं तो three double nine four M M आपको उनतालीस सौ चौरानवे एम एम मिल जाती है लेंथ। व्हील बेस की अगर बात करते हैं तो आपको मिल जाता है लगभग लगभग पच्चीस सौ एम एम का। उसके साथ साथ आ जाते हैं इसके ओ आर वी एम पे, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल एंड रिट्रैक्टेबल आपको मिल जाते हैं O R V M, body coloured होने वाले हैं। टर्न इंडिकेटर आपको देखने को मिल जाता है ओ आर वी एम पे। वहीं अगर बात करते हैं तो यहाँ पे nissan magnite की बैजिंग आपको देखने को मिल जाती है, जो कि होने वाली है क्रोम फिनिश के साथ, कुछ इस तरीके से अच्छी लग रही है साइड प्रोफाइल में। वहीं अगर बात करते हैं इसके टायर प्रोफाइल की, तो टायर मिल जाता है आपको one ninety five sixty R sixteen, सोलह इंची का आपको स्टील रिम व्हील कैप आपको कंपनी फिटेड देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट की बात करते हैं तो डिस्क और रियर की बात करते हैं तो आपको मिल जाते हैं ड्रम ब्रेक्स। ओवरऑल ब्रेकिंग को लेकर भी कोई इशू नहीं है।
उसके साथ साथ क्लाइडिंग की अगर बात करते हैं तो क्लाइडिंग आपको अच्छी खासी देखने को मिल जाती है, मतलब काफ़ी चौड़ी चौड़ी है। देखो भाई कुछ इस तरीके से काफ़ी चौड़ी चौड़ी सी आपको क्लाइडिंग देखने को मिल जाती है। उसके साथ साथ डोर हैंडल आपको ब्लैक मिल जाते हैं, पूरे ही बॉडी कलर। वहीं अगर बात करते हैं तो A pillar, B pillar, C pillar तीनों ही आपको ब्लैक आउट देखने को मिल जाते हैं। ऊपर आपको सिल्वर ग्लॉसी फिनिश के साथ मिल जाती है रूफ रेल्स। क्या बात है भाई, मतलब इतने कम प्राइस में रूफ रेल्स, मतलब फीचर लोडेड गाड़ी आपको चाहिए ना तो nissan magnite की तरफ आप एक बार जा सकते हैं। एक बार कंसिडर करके ज़रूर देखना गाड़ी को, आपको कोई भी इश्यू आपको देखने को नहीं मिलेगा फीचर को लेकर, परफॉर्मेंस को लेकर कोई दिक्कत नहीं है गाड़ी में। वहीं अगर बात करते हैं यहाँ की तो fuel filler cap tank capacity होने वाली है लगभग लगभग 40 लीटर की, मतलब 40 लीटर की आपको कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। माइलेज भी अभी बताऊंगा तो माइलेज भी बहुत गजब का होने वाला है। ओवरऑल ये तो होगी साइड प्रोफाइल। चलते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ। तो रियर में देखो सबसे पहले कुछ इस तरीके से लुक आने वाला है। वहीं अगर बात करते हैं इसके टेल लैम्प की तो टेल लैम्प तो भाई बहुत ही गजब लगते हैं। वहीं अगर बात करते हैं सबसे पहले ऊपर शार्क फिन एंटीना, स्पॉइलर आपको देखने को मिल जाता है, पूरा ही ब्लैक होने वाली है, पूरी ब्लैक है गाड़ी। और भी कलर हैं इसमें, फाइव कलर आते हैं आपके सामने, जो पर्टिकुलर कलर था ये ब्लैक। वहीं अगर बात करते हैं तो high mount stop lamp, defogger, wiper आपको देखने को मिल जाएगा, बीच में निसान का लोगो। भाई जो आफ्टर मार्केट कराते हैं ना लोग वो कंपनी खुद ही करके दे रही है, magnite लिखा हुआ वो भी बहुत बड़ा बड़ा। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है कुछ इस तरीके की टेल लैम्प जो कि हेलोजन सेटअप के साथ देखने को मिल जाती है। ये आपको ऑलवेज ऑन मोड में मिल जाता है। वहीं स्टॉप लैंप आपको ये देखने को मिल जाता है, इंडिकेटर, रिवर्स पार्किंग लैंप, तो ये चीज़ें आपको टेल लैम्प पे देखने को मिल जाती है। बम्पर भी बहुत अच्छा खासा आपको देखने को मिल जाता है डुअल टोन के साथ, जो कि ब्लैक एंड सिल्वर होने वाला है। रिवर्स पार्किंग पॉइंट की अगर बात करते हैं तो one two three four, four point आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर देखने को मिल जाते हैं। रिफ्लेक्टर आपको टू पॉइंट देखने को मिल जाते हैं जो कि हॉरिजॉन्टली होने वाले हैं। ओवरऑल क्या रह गया भाई, तो ओवरऑल फाइनल एक्सटीरियर से हो गई है कंप्लीट। इधर की बात करते हैं तो इधर भी आपको सेम उधर की तरह देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल ये तो होगी एक्सटीरियर के बारे में बात। चलते हैं इसके इंटीरियर की तरफ। तो इंटीरियर में क्या क्या आपको देखने को मिलने वाला है भाई, लिटरली बता रहा हूँ, थम्स अप है भाई गाड़ी को। ओवरऑल आ जाते हैं इसके इंटीरियर की तरफ। तो इंटीरियर में सबसे पहले देखो डोर ट्रिम, तो डोर ट्रिम आपको डुअल टोन देखने को मिल जाती है। ये कुछ इस तरीके से फैब्रिक होने वाला है, पूरा सॉफ्ट टच आपको देखने को मिल जाता है। ये वाला पोर्शन पूरा ब्लैक आपको देखने को मिल जाता है, सिल्वर ग्लॉसी फिनिश के साथ डोर लीवर देखने को मिल जाता है, ग्रैब हैंडल, विंडो लॉकर, चारों power window switch, auto down का फीचर आपको ड्राइवर साइड देखने को मिल जाता है। ये आपको मिल जाते हैं कंट्रोल्स ORVM के, जो कि इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल एंड रिट्रैक्टेबल होने वाले हैं। यहाँ पे आपको सिल्वर एसेट्स जरूर देखने को मिल जाएगा ग्लॉसी फिनिश के साथ। Map pocket, bottle holder, speaker grill, भाई स्पीकर में ही है बहुत बड़ा चेंजेस भाई। JBL के स्पीकर आपको देखने को मिल जाते हैं, वो भी फोर। और ट्विटर की बात करते हैं तो दो ट्विटर, टोटल आपको सिक्स स्पीकर का सेटअप देखने को मिलने वाला है। और उसके साथ साथ ये चीज़ देखो भाई, लॉकिंग सिस्टम, क्या बात है। आ जाते हैं इसके सीट्स पे, तो सीट्स आपको देखने को मिल जाती हैं डुअल टोन होने वाली, कुछ इस तरीके का टेक्सचर होने वाला है, डिजाइनिंग। यहाँ की बात करते हैं तो ये आपको ये और यहाँ दोनों ही आपको सेम देखने को मिल जाते हैं, दोनों ही फैब्रिक होने वाला है, पूरी फैब्रिक आपको देखने को मिल जाती है। अंडर थाई सपोर्ट की बात करते हैं तो शिकायत कभी रही नहीं है, एक दो बहुत अच्छा खासा अंडर थाई सपोर्ट देखने को मिल जाता है। हालांकि हाई एडजस्टमेंट आपको देखने को नहीं मिलता है, रिट्रैक्टेबल करने के लिए आपको देखने को मिल जाते हैं कुछ इस तरीके से। ये बूस्टर्स भी अच्छे खासे होने वाले हैं, एडजस्टेबल आपको हेडरेस्ट देखने को मिल जाते हैं। कितने होने वाले हैं भाई? आ, हाँ, रियर में आपको मिल जाते हैं दो, मतलब चार एडजस्टेबल आपको हेडरेस्ट देखने को मिल जाते हैं। उसके साथ साथ कीज़ की अगर बात करते हैं तो कीज़ आपको देखने को मिल जाती है कुछ इस तरीके से रिमोट सेंटर लॉकिंग के साथ। दोनों ही सेम कीज़ होने वाली हैं कुछ इस तरीके से। दो बटन मिलते हैं लॉक एंड अनलॉक करने के लिए। पीछे निशान का लोगो देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल रखते हैं इसको यहाँ पर और आ जाते हैं गाड़ी के अंदर। तो गाड़ी में आपको क्या क्या और चीज़ें देखने को मिलने वाली हैं, ये देखो भाई जे बी एल, क्या बात है यार। चलो एक बार करते हैं डोर को बंद, उसके साथ साथ करते हैं इग्निशन को ऑन। जल्दी फटाफट वीडियो करते हैं खत्म, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आ जाते हैं जल्दी जल्दी स्टीयरिंग पे। तो फ्लैट बॉटम आपको देखने को मिल जाता है हल्का सा, कोई भी लेदरे पे आपको देखने को नहीं मिलती है। यहाँ पे कंट्रोल्स की अगर बात करते हैं तो म्यूजिक सिस्टम के कंट्रोल और यहाँ पे आपको टेलीफोन के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं। ग्लॉसी आपको देखने को मिल जाता है, एयर बैग, एयर बैग, दो एयर बैग आपको स्टैंडर्ड देखने को मिलते हैं। निशान का लोगो। एडजस्टमेंट की अगर बात करते हैं तो आपको मिल जाती है टिल्ट एंड बस टिल्ट आपको एडजस्टमेंट देखने को मिल जाती है। स्टॉक्स की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको हेडलैम्प का स्टॉक जो कि मैनुअली होने वाला है, ये भी आपको देखने को मिल जाता है। वाइपर का स्टॉक ये भी हमारा मैनुअली होने वाला है। म्यूजिक सिस्टम क्या देख रहे हो उधर के बारे में बताता हूँ, यही तो बहुत बड़ा अपडेट है गाड़ी के अंदर। चलो आ जाते हैं इसके क्लस्टर पे। तो क्लस्टर आपको देखने को मिल जाता है कुछ इस तरीके से। एक बार देखो लाइटिंग वगैरह भी मैंने ऑन कर दी है, इंडिकेटर भी ऑन करके दिखाऊं एक बार, तो ये कुछ इस तरीके से होने वाले हैं। ओवरऑल आ जाते हैं इधर, तो इधर आपको देखने को मिल जाता है। सबसे पहले देखो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है आरपीएम मीटर, डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है जो कि डिजिटल है, आपको देखने को मिल जाता है। स्पीडोमीटर, यहाँ पे आपको trip A B, tyre pressure monitoring system भी आपको देखने को मिल जाता है इस गाड़ी के अंदर, जो कि कंट्रोल कर सकते हैं हम यहाँ से। देखो भाई रेंज और सारी फीचर जो है आपको इसी के अंदर देखने को मिल जाते हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात है भाई। देखो ये आ गया हमारा टेम्परेचर, क्या बात है। ओवरऑल यहाँ आपको टेम्परेचर मीटर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, फ्यूल गेज जो कि होने वाला है, ये भी आपको पूरा डिजिटली देखने को मिल जाता है। और उसके साथ साथ यहाँ की अगर बात करते हैं तो कुछ इस तरीके एसी वेंट्स होने वाले हैं। नीचे की अगर बात करते हैं तो नीचे आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे हेडलैम्प लेवलर, ट्रैक्शन कंट्रोल का स्विच, और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है ये A B C pedal, dead pedal नहीं होने वाला है। ओके, उसके साथ साथ एक अपडेट और बताऊँ, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं ये लैंप जो कि पहले नहीं आते थे, अब इसमें गीज़ा वेरिएंट में आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि बहुत कूल चीज़ है भाई, क्या बात है। चलो इसको करते हैं एक बार यहाँ से बंद, हेडलैम्प को कर लेते हैं बंद। उसके साथ साथ आ जाते हैं इधर, तो भाई इधर ही तो है ना सबसे बड़ी चीज़, नौ इंच का म्यूजिक सिस्टम देखने को मिल जाता है जो कि एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ वायरलेस आपको देखने को मिल जाता है। उसके साथ साथ भाई इसके अंदर आप वीडियो, यूट्यूब, मतलब ऐसा लगता है जैसे एक एंड्रॉयड फ़ोन होता है ना भाई, पूरा वही निकाल के रख दिया है। इसमें आपको सारे फीचर मिल जाते हैं, मतलब प्ले स्टोर भी है, मतलब ऐप डाउनलोड भी कर सकते हो। उसके साथ साथ भाई पूरे सिस्टम आपको देखने को मिल जाता है ओवरऑल। यहाँ पे आपको पूरा ये पूरा ग्लॉसी ब्लैक आपको देखने को मिल जाता है, अच्छा लगता है भाई। कुछ इस तरीके से सेंटर के आपको एसी वेंट्स देखने को मिल जाते हैं, उधर का एसी वेंट्स कुछ इस तरीके से होने वाले। यहाँ पर आपको डोर लॉकर देखने को मिल जाएगा, हजार्ड लैम्प का स्विच यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है ये डिफॉगर के लिए। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल होने वाला है। यहाँ पर कुछ इस तरीके का स्पेस पूरा ही, मैं डैशबोर्ड देखोगे आप तो ये देखो भाई डैशबोर्ड कुछ इस तरीके से डुअल टोन देखने को मिलने वाला है ब्लैक एंड क्रीम कलर के साथ। उसके साथ साथ यहाँ पर अगर गियर नॉब की बात करते हैं तो फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और रिवर्स कन्वेंशनल होने वाला है। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको सराउंडिंग में देखने को मिल जाती है सिल्वर ग्लॉसी फिनिश। यहाँ पे कुछ इस तरीके का स्पेस होने वाला है, हैंड ब्रेक क्रोम फिनिश के साथ देखने को मिल जाता है। वहीं अगर बात करते हैं तो टू कप होल्डर है, यहाँ पर कुछ इस तरीके का बॉटल होल्डर देखने को मिल जाता है। इधर की अगर बात करते हैं तो कुछ इस तरीके का बड़ा सा आपको देखने को मिल जाता है, क्या ग्लव बॉक्स, क्या बात है भाई। वो जो लैंप थे ना, तो लैंप आपको दोनों तरफ देखने को मिलते हैं, देखो क्या बात है। उसके साथ साथ ऊपर की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर आपको सिर्फ टिकट होल्डर देखने को मिल जाता है, या आपको देखने को मिल जाता है हेलोजन केबिन लैंप, यहाँ पर आपको माइक देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है ये वैनिटी मिरर। उसके साथ साथ जो इस म्यूजिक सिस्टम का माइक होने वाला है यहाँ का ना होकर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि यार क्या बात है, कुछ डिफरेंस है। उसके साथ साथ ओवरऑल हो गई है फ्रंट डैशबोर्ड के बारे में बात, चलते हैं इसके रियर की तरफ। तो रियर सीटिंग में आपको क्या क्या देखने को मिलने वाला है, सबसे पहले देखो डोर ट्रिम की ही बात करते हैं तो डोर ट्रिम आपको देखने को मिल जाती है भाई, मतलब फील जो है ना गाड़ी को, मतलब बहुत अच्छा फील आपको देखने को मिलने वाला है। पूरा ही आपको सॉफ्ट टच देखने को मिल जाता है। Power window switch, grab handle, bottle holder, speaker grill और डोर लीवर आपको सिल्वर ग्लॉसी फिनिश के साथ देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है लॉकिंग के लिए। उसके साथ साथ भाई स्पीकर का मैंने आपको पहले ही बताया था, जेबीएल के स्पीकर आपको देखने को मिलने वाले हैं, जो कि एक बहुत अच्छा अपडेट है, मतलब म्यूजिक सिस्टम बहुत, म्यूजिक बहुत गजब का होने वाला है। उसके साथ साथ फैब्रिक की आपको देखने को मिल जाती है रियर सीट। वहीं अगर बात करते हैं तो भाई एक दो अच्छा खासा अंडर थाई सपोर्ट देखने को मिल जाता है। एडजस्टेबल आपको दो हेडर्स देखने को मिल जाते हैं, बीच में आर्मरेस्ट शायद नहीं होने वाला है, और वहीं बेंच फोल्डिंग के साथ आपको देखने को मिल जाती है रियर सीटिंग। बैठते हैं गाड़ी के अंदर, क्या आपको और देखने को मिलने वाला है। तो सबसे पहले देखो, ए भाई हो जा बंद, क्या बात है यार। उसके साथ साथ देखो सबसे पहले आपको देखने को मिल जाता है रियर में केबिन लैम्प, और उसके साथ साथ सॉफ्ट फोल्डिंग के साथ ग्रैब हैंडल और हुक आपको देखने को मिल जाएगा। बीच में आपको कुछ भी नहीं देखने को मिलता है, यहाँ पर आ, कोई भी सॉकेट वगैरह बारह वोल्ट का या कुछ ऐसा आपको देखने को नहीं मिलता है, फ्रंट में ही आपको देखने को मिल जाता है बारह वोल्ट का सॉकेट। उसके साथ साथ और क्या रहेगा भाई, सिटिंग की अगर बात करते हैं तो मेरे जैसे तीन बंदे तो कंफर्टेबली बैठ सकते हैं ओवरऑल। चलो भाई चलते हैं इसके बूट की तरफ। तो बूट में आपको क्या क्या देखने को मिलने वाला है, सबसे पहले देखो सारी चीज़ें बता रहा हूँ एक एक करके। सबसे पहले देखो यहाँ से करते हैं इसको ओपन, यहाँ पर बटन दिया गया है। लो भाई, तो ये कुछ इस तरीके से बूट मिलने वाला है। लैंप वगैरह तो नहीं है, लेकिन हुक आपको देखने को मिल जाते हैं दोनों साइड। उसके साथ साथ अगर बात करते हैं इसके स्पेयर व्हील की, तो स्पेयर व्हील आपको देखने को मिल जाता है। देखो ये आने वाला है भाई अपना, हो ये सीएट की तरफ से होने वाला है one eighty five sixty five R fifteen, पंद्रह इंच का स्टील रिम आपको देखने को मिल जाता है, एक इंच कम होने वाला है। वहीं अगर बात करते हैं ऊपर की, तो ऊपर कुछ इस तरीके से ग्रैब हैंडल वगैरह देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ अगर कैपेसिटी की बात करते हैं तो 336 लीटर की आपको कैपेसिटी देखने को मिल जाएगी। वहीं अगर बात करते हैं तो पार्सल ट्रे आपको कंपनी फिटेड देखने को नहीं मिलने वाली है। उसके साथ साथ ओवरऑल ये तो होगी यहाँ की बात। चलते हैं इसके इंजन वे की तरफ, मतलब इंटीरियर एक्सटीरियर से पूरी कंप्लीट कर ली है गाड़ी। वहीं अगर मैं अपना ओपिनियन बताऊं तो गाड़ी को थम्स अप है भाई, नो डाउट भाई। कलर को लेके, परफॉर्मेंस को लेके, डिज़ाइन को लेके कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। चलते हैं इंजन वे की तरफ। तो इंजन वे पे जाने के लिए सबसे पहले देखो भाई कितनी अंदर दे रखा है ये। यहाँ से खोला इंजन बोनेट, उसके साथ साथ चलते हैं फ्रंट इंजन की तरफ। तो इंजन में क्या क्या आपको देखने को मिलने वाला है उसके बारे में भी करते हैं बात फटाफट। तो भाइयों सबसे पहले देखो डैम्पिंग आपको देखने को मिल जाती है, जिससे कि गाड़ी के अंदर नॉइज़ बहुत कम से कम आ सके। वहीं अगर बात करते हैं तो इसके इंजन की, तो कुछ इस तरीके से पूरा फिटिंग आपको देखने को मिलने वाली है। इंजन स्पेसिफिकेशन की अगर बात करते हैं तो आपको मिल जाता है one litre B four D technology के साथ नौ सौ निन्यानवे C C three cylinder engine. वहीं अगर पावर की बात करते हैं तो सेवेंटी वन बी एच पी की पावर और टॉर्क मिल जाता है आपको लगभग लगभग छियानवे न्यूटन मीटर का। और माइलेज की अगर बात करते हैं तो कंपनी क्लेम करती है लगभग लगभग 18.7 के एम पी एल। ओवरऑल ये तो होगी। यहाँ पे ए बी एस यूनिट वगैरह आपको एक्साइड की बैटरी देखने को मिल जाएगी। तो इंजन को लेकर भी कोई दिक्कत नहीं है आपको देखने को मिलने वाली है। तो ओवरऑल ये तो होगी इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में बात। वहीं अगर सेफ्टी को लेकर बात करते हैं तो सेफ्टी में भी नो डाउट आपको अच्छे खासे फीचर मिल जाते हैं। A B S, E B D, traction control, tyre pressure monitoring system, brake assist, engine immobiliser का सेंसर आपको देखने को मिल जाता है। वहीं अगर बात करते हैं इसमें स्टार रेटिंग की, तो एशियन इनकेप की तरफ से आपको मिल जाते हैं 4 स्टार की रेटिंग। क्या बात है भाई। ओवरऑल ये तो होगी सेफ्टी के बारे में बात। वहीं अगर बात करते हैं इसके दोबारा कीमत की, तो सात लाख छत्तीस हज़ार रुपये एक शोरूम। ऑन रोड की अगर बात करते हैं तो आपको मिल जाती है लगभग लगभग आठ लाख बासठ हज़ार रुपये देहरादून उत्तराखंड में ओवरऑल। उसके साथ साथ भाई वीडियो पूरी कंप्लीट हो गई है। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसी नई नई वीडियो को देखने के लिए। भाई वैल्यू फॉर मनी कह सकते हैं, मतलब आठ लाख बासठ हज़ार रुपये में आपको ऐसे ऐसे फीचर मिल रहे हैं, ऐसे आपको परफॉर्मेंस मिल रहा है, ऐसी आपको लुक मिल रही है भाई, जो कि हर कोई कंपनी नहीं देती है। आपके सामने था ये nissan magnite का geza वेरिएंट। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलता हूँ ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।